सबसे पहले तो मैं पूरे देशवासियों का बहुत बहुत धन्यावाद कहना चाहते हूं आप मीडिया पर्संस का भी क्योंकि आप लोग ही हम लोगों को इतना थ्रूआउट जर्नी रैसलिंग में आपने सपोर्ट किया है तो मैं उमीद करती हूं कि मैं आपके उमीदों पे पता लगता है कि अपना कौन है जब हम रोड पे गसीटे जा रहे थे तो छोड के बीजेपी को देश में जितनी भी पार्टिया है वो हमारे साथ में थी हमारे दर्द को समझ पा रही थी हमारे आसूं को समझ पा रही थी मैं बहुत प्राउड फिल कर रहे हूं कि मैं एक ऐसी पार्टी में एक ऐसी विचार धारा में हूँ जो महिलाओं के साथ हो रहा अन्याएं और उनके साथ बुरे वरताओं के खिलाफ खड़ी है वो लड़ाई लड़ने के तयार है सड़क से लेके संसद तक और मैं भी स्वास दिलाती हूं पूरे देश वासे हो को कि जो महनत जो लगन से हमने रेसलिंग में काम किया है हम चाहते हैं कि देश के हर एक नागरी को जो दर्द जो तकलिफ हमने जेली है खास कर महिलाओं के लिए हर एक उस महिला के साथ में हम खड़े हैं जो अपने आपको लाचार अपने आपको बेबस समझती है रैसलिंग में मैंने पूरा कोशिश किया कि मैं जितनी भी महिलाओं को छोटी बचियों को इंस्पायर कर सकती हूँ मैं चाहती तो मत जंतर मंतर पे रैसलिंग छोड़ सकती थी और सभी लोग भी मान रहे थे पूरा देश इस चीज पो विश्वास कर रहा था क्योंकि बीजेपी आईटी सेल ने उस चीज को साबित करने की कोशिश की थी कि हम चले हुए कार्तूस हैं हम खतम हो गए हैं हम पोल परमातमा को कोई और चीज मंजूर होगी एक चीज मुझे पता है कि जब महनत आप करते हो तो ज़रूरी नहीं कि आपको उसी दिसा में मिले कई बार दूसरी चीजों में भी आपको वो फल मिल जाता है और परमातमा ने मुझे मेरे देश के लोगों की सेवा करने का जो मोक से मैं चाहते हूं कि जो हमने फेस किया एजे खिलाडी होने के नाते उन सब खिलाडीों को वो चीज ना फेस करने पड़े हम उनकी लड़ाई में साथ हैं सायद उनको आज हिम्मत मिले कि जो पार्टिया पावर में रहती है सायद वो साथ में नहीं खड़ी हो लेकिन उनके वाज उठाई थी हमारे साथ बैठके, तो उसका भुगधान हम कर रहे हैं, आज तक कर रहे हैं, लेकिन हम हो रहेंगे नहीं, पिछे नहीं अटेंगे जो लडाई थी वो जारी है, खतम नहीं हुई है कोर्ट में हमारा केस चल रहा है वो लड़ाई भी हम जितेंगे, जिन्दगी की जंग भी हम जितेंगे, खेल में जैसे हमने कभी हार नहीं मानी है, तो हम इस नई प्लेटफोर्म पे जो मा रहे हैं, देश की सेवा का भाव, और सिरफ बोलने तक सिमित नहीं रहेगा ये, हम दिल से हमने खेल किया है, और दिल से हम ये काम करेंगे, जी जान से मैनत करेंगे, अपने लोगों के बीच में रहेंगे, जो भी हम अपने लोगों का भला कर सकते हैं, चाहे कितना ही परसेंट हमारे आथ में होगा, वो हम करने की कोशिश करेंगे, और मैं अपनी बेहनों को बताना चाहते हूं कि आपकी बेह से कह सकते हूं दावे से कह सकते हूं कि बिलकुल आपके साथ भी खड़े रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का